इंतजार की घड़ी खत्म। मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल के पहले बजट का पिटारा खुल चुका है। Modi 3.0 का पहला आम बजट पेश वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने संसद में पेश किया। वित्त मंत्री के तौर पर उनके ये लगातार सातवां बजट है। बजट में अलग-अलग सेक्टरों के लिए कई घोषणाएं की गई, लेकिन आम आदमी की जेब पर किस चीज का बोझ बढ़ा है और किस ऐलान ने उन्हें राहत दी है, चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं। बजट में क्या सस्ता और क्या महंगा हुआ है। Nirmala Sitharaman ने कहा कि आंतरिक बजट में हमने गरीब, महिलाएं, युवा और अन्नदाता पर फोकस किया। उन्होंने कहा कि भारतीय अर्थव्यवस्था लगातार चमक रही है। बजट भाषण के दौरान रोजगार से जुड़े कई अहम ऐलान किए गए। वहीं बजट में income tax slab में छूट देकर मध्य वर्ग का दिल जीतने की भी कोशिश की गई। इसके अलावा सबसे बड़े ऐलान के तहत कई जरूरी चीजों को सस्ता करने की भी घोषणा कर दी गई है। अपने बजट स्पीच में वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने एक बड़ा ऐलान कैंसर की दवाइयों पर कस्टम ड्यूटी घटाने का किया। कैंसर मरीजों को राहत देते हुए तीन दवाओं पर कस्टम ड्यूटी हटा दी गई है। वहीं सिगरेट इस बार भी महंगी कर दी गई है। आइए जानते हैं कि बजट में किन चीजों को सस्ता और किन चीजों को महंगा कर दिया गया है। ये चीजें होंगी सस्ती: चमड़े के जूते, कपड़े, सोना चांदी, mobile charger, electronic vehicle, cancer दवा, बिजली के तार, एक्सरा मशीन, सोलर सिस्टम। इसके बढ़ेंगे दाम। सिगरेट, हवाई जहाज से यात्रा, प्लास्टिक का सामान, प्रोटोकेमिकल। वहीं Nirmala Sitharaman ने इस बार मध्य वर्ग को भी राहत दी है। अपने बजट भाषण में उन्होंने कहा कि स्टैंडर्ड टैक्स कटौती को पचास हजार रुपए से बढ़ाकर पिछहत्तर हजार किया जाता है। इसके अलावा जीरो से तीन लाख रुपए तक की सालाना आय पर कोई टैक्स नहीं देना होगा। तीन से सात लाख रुपए तक की इनकम पर पाँच फीसदी टैक्स लगेगा। वहीं सात से दस लाख रुपए तक आय वालों को दस फीसदी इनकम टैक्स देना होगा। दस से बारह लाख तक की आय वालों को पंद्रह फीसदी और बारह से पंद्रह लाख तक की इनकम वालों को बीस फीसदी आयकर लिया जाएगा। बारह लाख से ऊपर की सालाना आय पर तीस फीसदी टैक्स लगेगा। इसके अलावा मुद्रा लोन की रकम दस लाख से बढ़ाकर बीस लाख रुपए की गई है। वित्त मंत्री ने कहा कि सिडबी की पहुंच बढ़ाने के लिए अगले तीन साल में नए ब्रांच खोली जाएंगी। इसमें से चौबीस ब्रांच इसी साल खोली जाएंगी। पचास मल्टी प्रोडक्ट। ऐसी ही तमाम बड़ी जानकारियों के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें न्यूज़ स्टेट एमपीसीजी।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।